हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही आसान सी रेसिपी। जब कभी भी आपका रोटी सब्ज़ी बनाने का मन ना हो तो पाँच मिनट में बनाए यह झटपट बनने वाला नाश्ता। यदि कुछ आप हल्का फुल्का सॉफ्ट नाश्ता और आसान सी चटनी बनाने की सोच रहे हैं तो आज मैं ये चटनी और नाश्ते की रेसिपी बनाना बताऊंगी। इतना आसान और tasty है कि इडली ढोकला भूलकर हमेशा यही खाना पसंद करेंगे, इतना tasty जो बनता है ये नाश्ता। तो चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब? स्वागत है आपका Monika's Home Kitchen में। तो चलिए इसे हम फटाफट बनाना शुरू करते हैं। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए यहाँ पर हम लेंगे सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल और इसके अंदर डाल देंगे एक कटोरी सूजी। सूजी यहाँ पे आप कोई सी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मोटी पतली कोई सी भी। तो यहाँ पे साथ ही लेंगे हम एक कटोरी दही। मेजरमेंट के लिए मैं यहाँ पे बता दूँ आपको, जितनी आपको सूजी लेनी है उतनी ही आपको दही लेनी है। और थोड़ा सा नमक डालेंगे और थोड़ा सा पानी डाल के एक batter तैयार कर लेंगे। इसमें एक साथ पानी ना डालें, इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालें, नहीं तो हमारा batter जो है बहुत ही पतला हो जाएगा। दोस्तों, जब तक हमारा batter जो है बन रहा है, जब तक जो मेरे चैनल पे नए हैं, जो मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं, वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस करना भी ना भूलें, ताकि जो वीडियो की नोटिफिकेशन है वो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। और मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अब इसे हम ढक के 10-15 मिनट के लिए रख देते हैं ताकि जो हमारी सूजी है अच्छे से फूल सके। और चलिए अब फटाफट से हम चटनी बना लेते हैं। तो इसके लिए एक मिक्सिंग जार में डालेंगे आधा कप मूंगफली और साथ ही डालेंगे दो चम्मच रोस्टेड चना दाल, चार से पाँच लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा और साथ ही डालेंगे दो से तीन हरी मिर्च, आधा नींबू का रस, स्वाद अनुसार नमक। आप इसकी जगह चाहे तो इमली भी डाल सकते हैं। और एक बढ़िया सा पेस्ट बना लेंगे और इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब चलते हैं इसमें हम तड़का लगा लेते हैं। और अब एक चम्मच तेल में एक पिंच हींग, राई, जीरा और साबुत लाल मिर्च और थोड़ी सी लाल मिर्च का पाउडर का तड़का बना के डाल देंगे। और लीजिए हमारी चटनी जो है बिल्कुल रेडी हो गई है। दोस्तों, ये जितना बनाने में सिंपल है उतना ही खाने में tasty लगेगा, खासकर आज का जो नाश्ता बनाने वाले हैं हम उसके साथ। तो दोस्तों, जो हमने batter बना के रख रखा था तो उसे अब हम चेक कर लेते हैं। देखिए जो हमारा batter है अच्छे से फूल गया है, सूजी जो है बहुत ही अच्छे से फूल गई है। तो इसमें हम कुछ वेजिटेबल्स डालेंगे। तो यहाँ पे हम डालेंगे एक छोटा बारीक कटा हुआ प्याज और बारीक कटा हुआ टमाटर और साथ ही हम डालेंगे थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया। इसे डालने से इसका फ्लेवर और टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। और साथ ही यहाँ पे मैं डाल रही हूँ आधी छोटी चम्मच बेकिंग सोडा। तो यहाँ पे हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और सूजी में हमने नमक पहले ही डाल दिया था तो अभी डालने की हमें कोई ज़रूरत नहीं है। इसे हम अच्छे से, बहुत ही अच्छे से फेंट लेंगे, मिक्स कर लेंगे। इसमें जो हमने वेजिटेबल्स यूज़ किए हैं ना, आप अपने अकॉर्डिंग अपने मनपसंद की कोई भी सब्जियाँ ऐड कर सकते हैं। शिमला मिर्च, कैरेट कुछ भी डाल सकते हैं। बहुत ही tasty और बहुत ही हेल्दी बनता है ये नाश्ता। हमारा batter जो है बहुत ही अच्छे से रेडी हो गया है तो फटाफट इसे हम बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने इस तरीके से एक लोहे का तवा लिया है, आप चाहे तो इसकी जगह पैन भी ले सकते हैं। इसे हम ग्रीस कर लेंगे और जो हमने batter बना रखा था उससे हम एक चमचा भर के इसके ऊपर डाल देंगे और इसे हमें हल्के हाथों से हल्का सा फैलाना है, इसे ज़्यादा ना फैलाए, पतला ना करें। ये जो नाश्ता बनता है वो थोड़ा मोटा ही बनता है। और इसके ऊपर थोड़ा सा पाव भाजी मसाला स्प्रिंकल कर देंगे और साथ ही थोड़ा सा तेल डाल देंगे। आप चाहे तो ये दोनों चीज़ स्किप भी कर सकते हैं, इसके बिना भी ये जो नाश्ता है बहुत ही tasty बन के तैयार होता है। और इसे हम ढक के दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे। अब इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल और लगा लेंगे और उसके बाद जो है हम इसे पलट देंगे और दोनों साइड से अच्छे से सेक लेंगे। दोस्तों, आज जो हमने नाश्ता और चटनी बनाया है, इन दोनों का बहुत ही बड़ा कॉम्बिनेशन है। आप इन दोनों को एक बार ज़रूर ट्राई करें। नाश्ता तो एकदम सॉफ्ट और जालीदार बनेगा ही और साथ ही साथ चटनी बहुत ही लाजवाब बनती है। एक बार मेरे कहने पे इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत ही tasty और हेल्दी नाश्ता बनके तैयार होता है ये। आज की ये मेरी वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और मेरी वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो दोस्तों यहाँ पे मेरी आपसे एक प्यारी सी रिक्वेस्ट है, अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं ऐसे ही अच्छी अच्छी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।